नमस्कार दोस्तों, मैं आर के मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत कर रहा हूं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे। जैसा कि आप जानते हैं NBCC -JE का एग्जामिनेशन पास आ रहा है। आठ तारीख को आपका पेपर है, प्रोविजनल एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, फाइनल एडमिट कार्ड भी आपका जारी हो जाएगा। हम बात करेंगे इस वीडियो में, ज़्यादा आपका समय नहीं लेंगे, पूरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। देखिए NBCC के एग्जाम के लिए अगर स्पेशली मैं आज बात करूंगा CIVIL ENGINEERING एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि मैं सिविल में हमेशा रिसर्च करता रहता हूं आप लोगों के साथ मिल करके। तो सबसे पहले तो मैं आपको दो सब्जेक्ट की बात करता हूँ, मतलब इनफैक्ट तीन सब्जेक्ट की, कि आपका स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग जिसको सोम के नाम से भी हम कभी-कभी पढ़ते हैं, और अप्लाइड मैकेनिक्स और हाइड्रोलिक। अगर आप चाहते हैं कि आपके पेपर में, जैसे आपको पेपर में चाहें कि एक एक क्वेश्चंस आपके पेपर में फंसे, तो फाइनल पंच इसका शुरू किया गया है शाम को सात बजे इन दोनों सब्जेक्ट का। और इसमें स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग का सबसे ज़्यादा वेटेज रहेगा NBCC के वर्किंग कल्चर को देखते हुए, क्योंकि कंस्ट्रक्शन का काम है तो ये वाला सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें कि Last 4 days की strategy क्या रहनी चाहिए, मैं आपको बस इतना ही कहूंगा कि अगर देखो दो तरह के बच्चे हैं, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, देखो मैं आपको अगेन बता रहा हूं सिंपल सी बात, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फटाफट क्या करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो जो हैं अभी उसको क्या कर लो, एक बार रिवाइज कर लो, बस एक बार रिवाइज कर लो, उसको रिवाइज करो क्वेश्चंस के फॉर्म में। फटाफट क्या करो, जैसे आपको बिल्डिंग मटेरियल का क्वेश्चंस फटाफट कर लो, सर्वेइंग के क्वेश्चंस कर लो, और theory of structure and structural engineering और आपका आरसीसी और स्टील की डिजाइन। और ध्यान दीजिएगा करंट अफेयर्स, ये तो मैं आपको टेक्निकल के लिए बात करूंगा, दबा करके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। इनफैक्ट इन सब का चल रहा है हमारे चैनल पे फाइनल पंच, देखना, बिलीव करना, ये फाइनल पंच आपके पेपर के लिए रामबाण सिद्ध होगा। मैं आपको शाम को सात बजे दे रहा हूं और रजत सर साढ़े आठ बजे दे रहे हैं, और इसमें आपको बस क्या करना है, करंट अफेयर्स पढ़ना है लास्ट सिक्स मंथ का मात्र। और देखो थर्टी क्वेश्चंस में से ज्यादा वेटेज जो आपका रहेगा करंट अफेयर्स का वेटेज रहेगा। जनरल अवेयरनेस में पॉलिटी और करंट अफेयर्स के अलावा अभी आ, अगर पढ़ सकते हैं तो इस awards and honour, invention and science, इतना ही पढ़ना है स्टैटिक GK में, मैं आपको अगेन बता रहा हूं क्योंकि अभी आपके पास टाइम नहीं है। फिर उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग मत पढ़ो, रीजनिंग आपका जो बनना होगा बन जाएगा। अब ये सब पढ़ने का टाइम नहीं है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वगैरह पढ़ने का टाइम नहीं है। अगर आप देख सकते हैं तो देख सकते हैं, अगर आपके पास टाइम सफिशियंट है, लेकिन बस आप अभी इसको पढ़ो, इसको पढ़ो, आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब मैं आपको बात करूंगा पेपर का लेवल, देखिए इन्होंने पहले भी कह दिया है मॉडरेट लेवल रहेगा, बहुत ज्यादा टफ नहीं रहेगा। मतलब इन्होंने कहा है मॉडरेट तो मॉडरेट से लेके इजी के बीच में रहेगा। अब मैं आपको बता दे रहा हूं पेपर में देखो आउट ऑफ वन ट्वेंटी आपका टारगेट कम से कम NBCC सिविल में आपका होना चाहिए कि भाई हमें हंड्रेड क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करना है।
और पेपर में अगर आप अटैम्प्ट करने जा रहे हैं तो अगेन एंड अगेन गलती वो मत करना जो ज्यादातर से एस्पिरेंट्स करते हैं पेपर के दौरान। क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं। गलती ये करते हैं कि मतलब मैं मैं देखता हूं कि पहले न्यूमेरिकल्स और मॉडरेट लेवल का क्वेश्चंस करते हैं। मैं आपको कहूंगा हमेशा फर्स्ट स्टेप में वन लाइनर क्वेश्चंस ही करना, मैं आपको बता रहा हूं। फर्स्ट स्टेप में वन लाइनर क्वेश्चंस फटाफट पेल के कर, कर देना, फिर आपको डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस। पेपर में सारे क्वेश्चंस तक पहुंचना एक बहुत बड़ी बहादुरी का गेम होता है। तीसरा, कसम खा के जाओ कि स्पीड एंड एक्यूरेसी आपकी अप टू हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। ये तभी होगा बेटा, आज से डेट रेगुलर एक वन मॉक लगाओ NBCC का, एक मॉक आपका NBCC का जरूर लगाओ और एनालिसिस करो, और जो भी पोर्शन आपको लगता है कि कमजोर है ना, फटाफट जाओ। देखो मैं आप मुझे पता है आप लोग बहुत समझदार हैं यार, मुझे पता है आप लोग बहुत समझदार हैं। वन मॉक लगाओ, उसकी एनालिसिस करो, जो पोर्शन कमजोर है फटाफट जाकर के उसके कॉन्सेप्ट को एक बार रिवाइज करो। एक मॉक दो, चार दिन में चार मॉक दोगे, आपकी स्पीड, एक्यूरेसी, टाइम मैनेजमेंट सब कुछ पता चल जाएगा। मैं आपको बता रहा हूं, ये मैंने बात बोला उनके लिए जिनका कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब जिनका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है भाई, आपको क्वेश्चंस पढ़ने की बजाय इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के मैराथन देखना शुरू करो। जितने भी सब्जेक्ट मैंने मैराथन देखा, यूट्यूब पे फटाफट सर्च कर लो, मैराथन देखना शुरू करो, दबा करके 1.5 एक स्पीड में बस तुम मैराथन देखो। और करंट अफेयर्स लास्ट सिक्स मंथ करो और पॉलिटी का सेगमेंट कर लो, स्टैटिक GK में मैंने जो पोर्शन बताया वो करो। टारगेट ये रखो कि पहले वन शॉट में आपको फोर टू फाइव डेज में जितना आपको हो सके कॉन्सेप्ट कर सको, ठीक है। तो ये वीडियो मेरे इसीलिए था, और बाकी आप मुझे पता है आप लोग जरूर करेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे और एग्जाम फोड़ के आएंगे भी। और इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैंने आपको बता दिया, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको मतलब कि ध्यान देना, आप मुझे पता है हंड्रेड तो आपका हंड्रेड परसेंट होना चाहिए कि इतना क्वेश्चंस आपका सही हो जाए कम से कम। बाकी करके आना 120 में से 120, और 20 क्वेश्चंस में अगर नहीं आए तो एक पर्टिकुलर ऑप्शन मारना, बी ऑप्शन मार देना या आपको सी ऑप्शन, लेकिन रिमेनिंग जो भी तुक्का मारे एक ही ऑप्शन को जज करना ताकि उसमें चार से पांच क्वेश्चन सही हो जाए। ऐसा नहीं कि एक का ए मारा, एक का बी मारा, एक का सी मारा, एक ही पर्टिकुलर ऑप्शन को मार देना, आपकी इच्छा, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। और बाकी उम्मीद करते हैं तो आपको मैंने दो कैटेगरी बता दिया, एक जिनका कॉन्सेप्ट हो चुका है उनको मॉक देना है और उनको हमारे साथ फाइनल पंच अटेंड करना है। एक उनका जिनका कॉन्सेप्ट नहीं है क्लियर, भैया आप क्वेश्चंस करने के बजाय अभी इसमें इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो मैंने आपको बताया उन सारे सब्जेक्टों के मैराथन देखना शुरू करो कॉन्सेप्ट का, बस आपको कुछ नहीं करना है। और करंट अफेयर्स के लास्ट सिक्स मंथ बाकी जो सारी चीजें बताया। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करते रहिएगा और मेरे साथ बने रहिए दोस्तों इंजीनियर्स अड्डा पे। जो भी बेस्ट एफर्ट हो सकता है आप लोगों को हम चार दिनों के लिए बता दिए हैं। और फिर उसके बाद लास्ट में बच्चे थर्ड फोर्थ नंबर पे बच्चे आपको डायरेक्ट वन लाइनर क्वेश्चंस करने के बाद लास्ट में आपको थोड़ी सी टाइम बचे तो टफ लेवल के क्वेश्चंस या मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस को करना है। इस, इस तरह से करोगे आपका पेपर 100% अटेम्प्ट होगा और इस सही होने के चांसेस ज्यादा होगा। गलत क्वेश्चन में उलझोगे ना तो कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। Thank you. Video like share करते रहिए। Bye bye, take care. Video अच्छा लगा तो सभी लोग बताइएगा कैसा लगा। मैंने आप लोगों को दोनों लोगों के लिए बता दिया और आप, मैं वीडियो नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि मेरा फोकस है बच्चे आपका सिलेक्शंस, आपका इंटेंशंस क्लियर है कि आपका मैक्सिमम बेनिफिट मिले। और मेरे साथ सभी सिविल इंजीनियर शाम को 7 बजे जरूर जुड़िएगा, मजा आएगा यार। आज हाइड्रोलिक का लास्ट लेक्चर होगा, कल से आपका सोम ही शुरू होगा दोस्तों, ये बात का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। Thank you, thank you दोस्तों, thank you. और दूसरा, अगर आप मैकेनिकल के विद्यार्थी हैं या सिविल के विद्यार्थी हैं, अगर आप प्रिपरेशंस करना चाहते हैं तो सिविल का महापैक ले लो। 12 महीने का महापैक 2 सालों के लिए मिल रहा है, 24 महीने के लिए ईद के उपलक्ष्य में। और यहाँ पे देख रहे हैं 75% ईद 75 से नहीं, Y201 code से बच्चे आपको ये 78% हो जाएगा ऐप से, with double validity, with double validity मेरे प्यारे बच्चे ध्यान दीजिएगा, विथ डबल वैलिडिटी। तो जिसमें आपको सारे एग्जामिनेशंस के batch, UPPSC JE, D triple S B JE, JSSC JE, MP sub engineer, SSC JE का जो अपकमिंग फाउंडेशन बैच है, सारे बैचेस का एक्सेस मिल जाएगा टेक और नॉन टेक के साथ। तो वन स्टॉप सोल्यूशन होगा। तो जल्दी से जाइए फटाफट ज्वाइन करिए Y201 code से। 12 महीने का महापैक, 12 महीने के एडिशनल वैलिडिटी के साथ 3500 रुपये में, और 6 महीने का महापैक उनतीस सौ रुपये में, ठीक है। तो ये आप जिनको नीड है बच्चे कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस और टेस्ट और बुक वगैरह की, वो लोग कर सकते हैं। बाकी एग्जाम दीजिए, all the best for your examinations, thank you. Video अच्छा लगा तो लाइक शेयर करते रहिए। तो मैंने इसीलिए इस वीडियो को बनाया ताकि आप लोग देखो, और 4 दिन आपको यही करना है, दोनों अपने आप की कैटेगरी डिसाइड करना। कुछ अच्छे ऐसे बच्चे होंगे यार कि अभी नहीं पढ़े होंगे अच्छे से कॉन्सेप्ट, यार पहले आप अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करो, बाकी जिसका हो गया उसका ठीक है, डन, ठीक है, thank you.